हेलो दोस्तों, welcome to our channel exam everyday the ultimate GK solution. तो दोस्तों RRC group D का जो एग्जाम हो रहा है उसका जो है आज 18 अगस्त 2nd shift का क्वेश्चन आ गया है। ये जो क्वेश्चन है दोस्तों ये जीके और जीएस के ऊपर है। यहाँ पर दोस्तों हम आपको 100% रियल क्वेश्चन लेके आए हैं जो हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में दोस्तों यहाँ पर अवेलेबल है। और दोस्तों इसका अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे चैनल टेलीग्राम चैनल जो है exam everyday the ultimate GK solution को जरूर ज्वाइन कर लेना। और हमारा ये जो चैनल है इसे आप सब्सक्राइब भी कर देना और बेल आइकन को दबा देना और लाइक एंड शेयर भी कर देना इस वीडियो को। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं, देख लेते हैं आज का जो है 18 अगस्त 2nd shift का किस तरह का क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। आज का पहला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, आज का पहला क्वेश्चन कुछ इस तरह का आया है, green hydrogen power plant to be established in which city in Madhya Pradesh. यानी दोस्तों जो है मध्य प्रदेश के किस शहर में जो है green hydrogen power plant established होने, होना है। तो देखिए दोस्तों ये जो है ये इसका आंसर होगा गुना मध्य प्रदेश। ये जो क्वेश्चन है दोस्तों ये 17 अगस्त को भी ये क्वेश्चन आया था, शायद ये फर्स्ट शिफ्ट में और या फिर जो है सेकंड शिफ्ट, ये, ये दो, दोनों में से किसी एक शिफ्ट में ये क्वेश्चन आया था। तो दोस्तों क्वेश्चन जो है बहुत ही ज़्यादा रिपीट हो रहा है, तो आप ये पूरा वीडियो जरूर देखना। नेक्स्ट देखिए दोस्तों क्वेश्चन क्या आया है, what is the scientific name of vitamin A. यानी दोस्तों जो है विटामिन ए का यहाँ पर साइंटिफिक नेम क्या है, तो ये होता है दोस्तों रेटिनॉल। यहाँ पर दोस्तों विटामिन ए, विटामिन का जो चैप्टर है वहाँ से हर एक शिफ्ट में क्वेश्चन आ रहा है। तो देखिए दोस्तों इसीलिए मैंने जो है यहाँ पर और भी कुछ डिटेल्स दिया गया है, दिया है जो विटामिन के रिलेटेड है। तो दोस्तों देखिए विटामिन बी और सी जो है ये वाटर सॉल्यूबल विटामिन है। नेक्स्ट यहाँ पर दोस्तों फैट सॉल्यूबल विटामिन जो है दोस्तों विटामिन के, ई, डी, ए ये सब है। और दोस्तों विटामिन ए का जो यहाँ पर दोस्तों केमिकल नेम है वो है रेटिनॉल, जो यहाँ पर क्वेश्चन आया था। और इससे जो दोस्तों जो है इसके कमी के वजह से जो है नाइट ब्लाइंडनेस ये जो है रोग होता है। और नेक्स्ट देखिए दोस्तों विटामिन बी वन का जो है यहाँ पर केमिकल नेम है थायामिन। नेक्स्ट इसके वजह से दोस्तों जो है बेरी बेरी रोग होता है। और विटामिन बी टू का जो है यहाँ पर केमिकल नेम राइबोफ्लाविन है और इसके वजह से दोस्तों जो है ग्रोथ और बैड, बैड स्किन का जो है यहाँ पर रोग होता है। नेक्स्ट यहाँ पर दोस्तों विटामिन बी ट्वेल्व का जो केमिकल नेम है वो दोस्तों यहाँ पर ये भी दोस्तों पूछा गया था कल, शायद ये 2nd shift में पूछा गया था। ये जो विटामिन बी ट्वेल्व वाला है इसका यहाँ पर केमिकल नेम पूछा गया था जो है दोस्तों सायानोकोबालामिन। नेक्स्ट यहाँ पर दोस्तों इसके कमी के वजह से दोस्तों एनीमिया रोग होता है। और नेक्स्ट यहाँ पर देखिए दोस्तों विटामिन सी जो है इसका यहाँ पर दोस्तों केमिकल नेम दिया गया है एस्कॉर्बिक एसिड। और यहाँ पर दोस्तों देखिए इसके वजह से जो है स्कर्वी रोग होता है। और विटामिन डी का यहाँ पर देखिए केमिकल नेम है दोस्तों कैल्सीफेरोल। ये भी दोस्तों जो है क्वेश्चन शायद फर्स्ट शिफ्ट में ये क्वेश्चन आया था, ये जो विटामिन डी वाला। तो ये इसका दोस्तों यहाँ पर केमिकल नेम होगा कैल्सीफेरोल और इसके वजह से जो है रिकेट रोग होता है। विटामिन के का यहाँ पर जो केमिकल नेम है वो है दोस्तों फिलोक्विनोन। नेक्स्ट यहाँ पर दोस्तों इसके वजह से जो रोग होता है वो होता है excessive bleeding due to injury. Next question देखिए दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन को जिस तरह का दिया गया है, what is the value of, of normal blood pressure in M M H G. यानी एम एम एच जी में दोस्तों जो है सामान्य रक्तचाप का मान कितना होता है। तो देखिए दोस्तों इसका यहाँ पर आंसर आएगा 120 बटा जो है 80। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए दोस्तों क्या है क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन को जिस तरह का दिया गया है, which state is last in National multi dimensional poverty index, यानी दोस्तों जो है national multi dimensional poverty index में कौन सा स्टेट है जो आखिर में आता है? तो दोस्तों ये आता है यहाँ पर बिहार। और दोस्तों यहाँ पर लीस्ट पॉवर्टी यानी सबसे कम जो गरीबी है वो दोस्तों उसके लिस्ट में आता है दोस्तों ये केरला। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए दोस्तों क्या है क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन को जिस तरह का दिया गया है, who won the Shanti Swarup Bhatnagar prize in 2021, यानी दोस्तों जो है 2021 में शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार किसने जीता? तो देखिए दोस्तों इसका आंसर आएगा यहाँ पर अरुण कुमार शुक्ला और टी गोवि गोविंदराजू। नेक्स्ट देखिए दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन क्या दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है who among the following won the Santosh trophy in 2022, यानी दोस्तों 2022 में किसने यहाँ यहाँ से जो है संतोष ट्रॉफी जो है जीता था, कौन से स्टेट ने जीता था? तो देखिए दोस्तों ये जो है केरला स्टेट ने जीता था। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन कुछ इस तरह का आया है दोस्तों, official language comes under which article of the Indian constitution, यानी दोस्तों जो है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का जो है कौन से भाग में दिया गया है ऑफिशियल जो लैंग्वेज है उसके बारे में। तो दोस्तों ये दिया गया है आर्टिकल थ्री फोर्टी थ्री वन के वन के अंदर। यहाँ पर दोस्तों बता दूं कि आर्टिकल को लेके बहुत सारा जो है क्वेश्चन आ रहा है। ये आर्टिकल को लेके जो है मैंने ये इस वीडियो में नेक्स्ट कुछ डिटेल्स भी दिया है, तो वो आप जरूर देखना। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which is the largest producer of sugar cane state और क्यूकम्बर कंट्री। तो दोस्तों ये क्वेश्चन जो है इसमें कुछ लो, लोग कुछ लोगों का जो है यहाँ पर कन्फ्यूजन था, तो इसलिए मैंने ये दोनों ही बातें दे दिया है। जो है शुगर केन का जो है स्टेट और क्यूकम्बर जो है कंट्री किस कहाँ पर जो है सबसे ज़्यादा ये प्रोड्यूस होता है। तो देखिए दोस्तों ये शुगर केन के बारे में अगर बताऊँ तो ये जो है यहाँ पर महाराष्ट्र में ये सबसे ज़्यादा प्रोड्यूस होता है और ब्राज़ील जो है ये कंट्री में यह शुगर केन सबसे ज़्यादा प्रोड्यूस होता है। और दोस्तों ये जो क्यूकम्बर है ये दोस्तों बताऊँ तो ये इंडिया में सबसे ज़्यादा जो है दोस्तों प्रोड्यूस होता है। नेक्स्ट देखिए दोस्तों क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन को जिस तरह का आया है, Chernobyl nuclear accident occurred on, यानी दोस्तों जो है चेरनोबिल न्यूक्लियर एक्सीडेंट कब हुआ था? तो देखिए दोस्तों ये हुआ था 26 अप्रैल उन्नीस सौ छियासी को। नो नेक्स्ट यहाँ पर दोस्तों ये Chernobyl nuclear power plant Ukraine previously in USSR. तो दोस्तों ये भी आपको जानना जरूरी है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर क्वेश्चन क्या दिया गया है, where is the headquarter of FIFA located, यानी दोस्तों जो है फीफा का जो है हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो दोस्तों ये है दोस्तों जूरिच स्विट्जरलैंड में। नेक्स्ट यहाँ पर कुछ और भी डिटेल्स दिया गया है, जो है प्रेसिडेंट ऑफ फीफा जो है दोस्तों गियानी इन्फ्लान इन्फेंटिनो है। और दोस्तों यहाँ पर फाउंडेड यानी दोस्तों ये कब जो है फाउंडेड हुआ था, तो ये हुआ था दोस्तों दो इक्कीस मई उन्नीस सौ चार को। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए क्वेश्चन क्या दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है who won the table tennis match in Birmingham two twenty twenty two जो है कॉमनवेल्थ गेम, यानी दोस्तों जो है बर्मिंघम 2022 का जो राष्ट्रमंडल खेल है उसमें टेबल टेनिस में किसने जो है दोस्तों यहाँ पर जीता था? तो इसका आंसर होगा दोस्तों शरत कमल अचंता। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए दोस्तों पीवी सिंधु जो है ये बैडमिंटन में जो है जीता था।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ इस तरह का आया है, who is the present comptroller and auditor general of India, यानी दोस्तों जो है सीएजी है वो अभी इंडिया का कौन है। तो दोस्तों इसका आंसर आएगा यहाँ पर जीसी मुर्मू। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए दोस्तों क्वेश्चन क्या आया था, who was the defence minister of India during Indo China war in 1962, यानी दोस्तों जो है 1962 में इंडो चाइना वार के वक्त जो है कौन जो है डिफेंस डिफेंस मिनिस्टर थे। तो दोस्तों ये थे दोस्तों V K Krishna Menon. Next question कुछ इस तरह का आया था कि who was the chief election commissioner of India before Rajiv Kumar, यानी दोस्तों जो है राजीव कुमार से पहले जो है कौन जो है चीफ इलेक्शन कमिश्नर थे। तो देखिए दोस्तों इसका आंसर आएगा यहाँ पर सुशील चंद्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ इस तरह का आया है दोस्तों कि Meenakshi Amman temple is located in which state, यानी ये जो मीनाक्षी अमन टेम्पल है ये किस स्टेट में या फिर किस राज्य में दोस्तों स्थित है। पिछला जो शिफ्ट है उसमें भी दोस्तों इस तरह का क्वेश्चन आया था। तो दोस्तों इसका देखिए यहाँ पर आंसर होगा ये मीनाक्षी अमन टेम्पल जो है ये मादुराई में स्थित है या फिर जो तमिलनाडु में है, और दोस्तों ये पांड्यन एम्पायर में जो है ये एस्टेब्लिश हुआ था। नेक्स्ट देखिए दोस्तों यहाँ पर और भी कुछ डिटेल्स यहाँ पर दिया है मैंने, जो है इंपॉर्टेंट साइट के नाम से यहाँ पर जाना जाता है। देखिए रामनाथस्वामी टेम्पल जो है रामेश्वरम में जो है स्थित है तमिलनाडु में। नेक्स्ट यहाँ पर बद्रीनाथ टेम्पल जो है वो चमोली में स्थित है उत्तराखंड में। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए दोस्तों बृहदेश्वर जो टेम्पल है वो तंजावुर में स्थित है तमिलनाडु में। नेक्स्ट यहाँ पर दोस्तों सोम, सोमनाथ टेम्पल जो है वो सोमनाथ में स्थित है गुजरात में। नेक्स्ट यहाँ पर दोस्तों सांची स्तूप जो है वो सांची में स्थित है मध्य प्रदेश में। और नेक्स्ट यहाँ पर दोस्तों जगन्नाथ टेम्पल जो है वो पुरी में स्थित है उड़ीसा में। नेक्स्ट यहाँ पर लिंगराजा टेम्पल जो है दोस्तों भुवनेश्वर में जो है यहाँ पर स्थित है उड़ीसा में। नेक्स्ट यहाँ पर खजुराहो जो टेम्पल है वो दोस्तों यहाँ पर खजुराहो में स्थित है मध्य प्रदेश में। और दोस्तों नेक्स्ट यहाँ पर विरूपाक्षा जो टेम्पल है वो हम्पी में स्थित है कर्नाटका में। तो दोस्तों ये जो और भी कुछ ये जो टेम्पल है ये आप जरूर पढ़ के जाना, नेक्स्ट एग्जाम में इनमें से कोई एक आ सकता है, क्योंकि ये टेम्पल से रिलेटेड क्वेश्चन जो है काफ़ी बार रिपीट हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ इस तरह का आया है, article 17 of the Indian constitution is related to, यानी दोस्तों ये जो आर्टिकल 17 है कॉन्स्टिट्यूशन का वो किससे संबंधित है। तो दोस्तों मैंने बताया था कि आर्टिकल से रिलेटेड कुछ डिटेल्स यहाँ पर मैंने बहुत सारा डिटेल्स दिया है, तो इसे हम पर देखेंगे। पहले हम देखते हैं इसका आंसर क्या है। जो आर्टिकल 17 है ये दोस्तों यहाँ पर एबोलिशन ऑफ अनटचेबिलिटी और दोस्तों जो फंडामेंटल राइट्स के अंदर आता है। और यहाँ पर दोस्तों देखिए और भी जो फंडामेंटल राइट्स है वो यहाँ पर दिया गया है। देखिए आर्टिकल 14 जो है ये यहाँ पर बताया जाता है कि इक्वालिटी बिफोर लॉ। नेक्स्ट यहाँ पर आर्टिकल 15 में बताया जाता है कि prohibition of discrimination on grounds of religion, race, caste, sex और place on of birth. Next यहाँ पर आर्टिकल 16 में बताया जाता है equality of opportunity in matter of public employment. Next यहाँ पर आर्टिकल 18 में बताया जाता है कि abolition of titles. Next article 19 में बताया जाता है कि protection of certain rights regarding freedom of speech etcetera. Next article 20 में बताया जाता है कि protection in respect of conviction of offences. Next यहाँ पर आर्टिकल 21 में बताया जाता है कि protection of life and personal liberty. Next article 21 में बताया जाता है, वन ए में बताया जाता है कि राइट टू एजुकेशन। तो दोस्तों ये सब भी आपको जानना जरूरी है क्योंकि ये आर्टिकल से रिलेटेड जो है क्वेश्चन काफ़ी बार देख रहे हैं कि आ रहा है RRC group D के एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों यहाँ पर दिया गया है कुछ इस तरह सा, Which article is related to composition of Rajya Sabha, यानी दोस्तों जो है ये कंपोजिशन ऑफ राज्यसभा से रिलेटेड आर्टिकल कौन सा है। देखिए फिर से एक आर्टिकल से रिलेटेड क्वेश्चन आया है, इस ये होगा दोस्तों यहाँ पर आर्टिकल 80। नेक्स्ट यहाँ पर दोस्तों देखिए क्वेश्चन क्या दिया गया है, which hormone is released in implantation, यानी दोस्तों जो है प्रत्यारोपण कौन सा हार्मोन जारी कर किया जाता है। तो देखिए दोस्तों इसका आंसर होगा यहाँ पर एंस्प्रोजेस्टोजेन। नेक्स्ट यहाँ पर दोस्तों देखिए क्या क्वेश्चन दिया गया है, who establish Agra Agra city, यानी दोस्तों जो है आगरा सिटी कौन किसने जो है यहाँ पर स्थापना की थी। तो दोस्तों इसका आंसर होगा यहाँ पर सिकंदर लोदी। नेक्स्ट यहाँ पर दोस्तों क्वेश्चन दिया गया है, who was the comptroller and auditor general in 2021, यानी दोस्तों 2021 में ये कॉम्प्ट्रोलर ऑडिटर जनरल कौन थे। तो दोस्तों ये थे दोस्तों गिरीश चंद्र मुरम। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन कुछ इस तरह का दिया गया है, who has won silver medal in all in England championship 2022, यानी दोस्तों जो है 2022 का जो ऑल इन इंग्लैंड चैंपियनशिप हुआ था उसमें सिल्वर मेडल किसे मिला था। तो दोस्तों वो मिला था लक्ष्य सेन को। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन देखिए क्या दिया गया है, which element is most electronegative, यानी दोस्तों जो है विद्युत ऋणात्मक सबसे ज़्यादा जो विद्युत ऋणात्मक मूल है वो कौन सा है। तो देखिए दोस्तों वो यहाँ पर है दोस्तों फ्लोरीन, जिसका यहाँ पर संकेत दिया गया है जो है एफ। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए दोस्तों क्वेश्चन क्या दिया गया है, which country which country participated in the literature festival on 2022, यानी 2022 का जो लिटरेचर फेस्टिवल है उसमें कौन सा कंट्री जो है पार्टिसिपेट किया था। तो दोस्तों ये इसका आंसर होगा यहाँ पर इंग्लैंड। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए दोस्तों क्या दिया गया है, पीएच फुल फॉर्म, यानी दोस्तों जो है पीएच का फुल फॉर्म यहाँ पर पूछा गया था जो है यहाँ पर पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन। तो दोस्तों पीएच के रिलेटेड जो है क्वेश्चन हम देख रहे हैं कि हर एक शिफ्ट में आ रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है दोस्तों, who founded आत्मीय सभा। तो देखिए दोस्तों इसका जो आंसर होगा यहाँ पर राजा राममोहन राय जो है 1814 में यहाँ पर स्थापित किया था। नेक्स्ट देखिए दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन क्या दिया गया है, S S I unit of energy, यानी दोस्तों जो है एनर्जी का यहाँ पर एस आई यूनिट पूछा गया था, जो यहाँ पर आंसर होगा जूल। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए दोस्तों रेजिस्टेंस से रिलेटेड, यानी दोस्तों जो है V equal to I R, इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया था जो कोई भी स्टूडेंट ठीक से ठीक से बता नहीं पाया याद करके। तो दोस्तों इसलिए मैंने यहाँ पर कुछ डिटेल्स यहाँ पर दे दिया है। ये जो V equal to I R है ये ओहम्स का लॉ है, और दोस्तों ये V यानी दोस्तों वोल्टेज को इंडिकेट करता है, और I से दोस्तों करंट को इंडिकेट किया जाता है, और R से रेजिस्टेंस को इंडिकेट किया जाता है। तो दोस्तों ये V equal to I R से दोस्तों जो है पहले भी शिफ्ट में, यानी दोस्तों जो 17 अगस्त का जो शिफ्ट है उसमें भी इसके रिलेटेड जो है क्वेश्चन आया था। नेक्स्ट देखिए दोस्तों क्या है क्वेश्चन। नेक्स्ट ये, ये एक क्वेश्चन न्यूटन्स के थर्ड लॉ के ऊपर आया था। तो ये जो क्वेश्चन है ये भी कोई कोई स्टूडेंट्स ठीक से बता नहीं पाया, पर दोस्तों मैंने यहाँ पर न्यूटन्स का जो है थर्ड लॉ यहाँ पर दे दिया है, इसे आप पढ़ लेना, इससे आपको आसानी होगा नेक्स्ट एग्जाम में। तो देखिए दोस्तों every action there is an equal and opposite reaction, ये है दोस्तों न्यूटन का थर्ड लॉ। नेक्स्ट यहाँ पर दोस्तों देखिए क्या है क्वेश्चन, सीएम ऑफ त्रिपुरा, यानी दोस्तों सी त्रिपुरा का जो अभी सीएम है वो पूछा गया था। तो दोस्तों इस, इस यहाँ का अभी सीएम होगा विप्लव कुमार देव।
नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन को जिस तरह का आया है कि पंचायती राज सिस्टम और not regulated in which state, यानी दोस्तों जो है ये पंचायती राज व्यवस्था जो है वो किस राज्य में जो है रेगुलेट नहीं होता। तो देखिए दोस्तों ये होता है नागालैंड, मिजोरम, मेघालय और यूनियन टेरिटरीज जो है वहाँ पर दोस्तों जो है ये पंचायती राज जो है नहीं चलता। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों क्या दिया गया है, use of oral contraceptive pills, यानी दोस्तों ये जो कॉन्ट्रासेप्टिव पिल है इसका यूज क्या कहाँ होता है। तो देखिए दोस्तों इसका यूज होता है stopping sperm from joining with an egg. Next देखिए दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन क्या दिया गया है, first and second compound of ketone family, यानी दोस्तों जो है कीटोन फैमिली का पहला और दूसरा जो है कंपाउंड क्या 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 है। तो देखिए दोस्तों पहला कंपाउंड होता है यहाँ पर एसीटोन, जिसका यहाँ पर फॉर्मूला होता है C H three C O C H three, और सेकेंड कंपाउंड होता है यहाँ पर ब्यूटानोन, जिसका फॉर्मूला होता है C H three C O C H two C H three. Next यहाँ पर देखिए दोस्तों क्या दिया गया है क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन आया है under which of the following options is correct by the by their property, यानी दोस्तों जो है ये कुछ ऑप्शन दिया गया था जिस जहाँ पर दोस्तों जो है प्रॉपर्टी के हिसाब से वहाँ पर कौन सा जो है सही है वो बताना था। तो दोस्तों इसमें से ये जो ऑप्शन है ये सही होगा, जो था दोस्तों सी थ्री एच एट और सी फाइव एच ट्वेल्व और सी फोर एच टेन और सी सिक्स एच फोर्टीन। तो दोस्तों इसका फॉर्मूला भी यहाँ पर दिया गया है। ये जो फार्मूला है दोस्तों देखिए क्या दिया गया है, सी एन और H two N plus two, ये होगा दोस्तों इसका फार्मूला। नेक्स्ट देखिए दोस्तों यहाँ पर क्या दिया गया है, which of the following example of combination reaction, यानी दोस्तों जो है इनमें से कौन सा जो है दोस्तों कॉम्बिनेशन रिएक्शन का एग्जाम्पल है। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर आंसर होगा ये ए वाला, यानी दोस्तों जो है A plus B equal to C, ये होता है दोस्तों कॉम्बिनेशन रिएक्शन का एग्जाम्पल। नेक्स्ट देखिए दोस्तों यहाँ पर क्या दिया गया है, what is the name of the reaction, यानी दोस्तों जो है ये एच टू और ओ टू को मिलाने से जो है एच टू ओ होता है, यानी एच टू ओ जो है वो पानी का यहाँ पर फार्मूला है। तो ये जो बनता है ये कौन सा रिएक्शन है, तो देखिए दोस्तों ये है दोस्तों कॉम्बिनेशन रिएक्शन। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए दोस्तों क्या है question, Mendeleev periodic table is based on, यानी दोस्तों जो मेंडेलीफ का जो पीरियोडिक टेबल है वो किस पे जो है आधारित है। तो देखिए दोस्तों ये आधारित है एटॉमिक मास पे। नेक्स्ट यहाँ पर दोस्तों देखिए क्या क्वेश्चन दिया गया है, यूज ऑफ कॉस्टिक सोडा। तो दोस्तों कॉस्टिक सोडा का इस्तेमाल यहाँ पर दिया गया था। तो दोस्तों यहाँ पर कॉस्टिक सोडा का जो है पूरा का पूरा जो इस्तेमाल है वो पूरा दिया गया है। देखिए यहाँ पर क्या दिया गया है, use sodium hydroxide to produce soaps, rayon, paper product that explode dyes and uh, petroleum products, uh, processing cotton fabric, metal cleaning and processing oxide coating and electroplating and electrolyte extraction. इन सारे कामों में जो है कॉस्टिक सोडा का यहाँ पर इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों क्या दिया गया है, केमिकल नेम ऑफ जिप्सम, यानी दोस्तों जो है जिप्सम का जिप्सम का केमिकल नेम क्या है। तो दोस्तों जिप्सम का केमिकल नेम होता है कैल्शियम सल्फेट हाइड्राइड। तो दोस्तों इसका जो है यहाँ पर फॉर्मूला भी दिया गया है, जो है दोस्तों C A S O four two H two O. Next question आया है दोस्तों, focal length is positive for dash mirror, यानी दोस्तों जो है किस मिरर का जो है फोकल लेंथ यहाँ पर पॉजिटिव होता है। तो दोस्तों देखिए इसका आंसर आएगा यहाँ पर कॉन्वेक्स मिरर। यहाँ पर दोस्तों जो जिस मिरर का जो है यहाँ पर नेगेटिव आता है फोकल लेंथ वो होगा दोस्तों कॉन्केव मिरर। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए दोस्तों क्वेश्चन क्या दिया गया है। नेक्स्ट आया था दोस्तों the resistors are connected in parallel and their equivalent resistance will be dash, यानी दोस्तों जो है कुछ रजिस्टर्स को अगर आप पैरेलली कनेक्ट करेंगे तो उनका जो है इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस क्या होगा, किस तरह का होगा, यहाँ पर दिया गया है। तो दोस्तों ये जो है होगा थोड़ा कम होगा, जो है लोअर इसका आंसर होगा। तो यहाँ पर देखिए इसका यहाँ पर डिटेल्स दिया गया है। आर जो वन बाई आर यहाँ पर टोटल होता है और इक्वल टू जो दोस्तों one by R one plus one by R two इस तरह का जो है यहाँ पर फार्मूला बनता है। तो दोस्तों ये क्योंकि ये जो है one by one by one by करके आ रहा है, इसीलिए जो है ये रेजिस्टेंस कम हो जाता है। जब हम इक्विवेलेंस रेजिस्टेंस को जब हम कैलकुलेट करते हैं तो कम हो जाता है। नेक्स्ट देखिए दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन क्या दिया गया है, why why are stars twinkle, यानी दोस्तों जो है यहाँ पर तारे टिमटिमाते हैं वो क्यों टिम टिमटिमाते हैं। तो देखिए दोस्तों इसका आंसर यहाँ पर आएगा the refraction of light due to the earth's atmosphere is called atmospheric refraction. तो दोस्तों इसी तरह का कुछ क्वेश्चन जो है 18 अगस्त को जो है सेकंड शिफ्ट में आया था। तो दोस्तों हमारा ये जो चैनल है exam everyday the ultimate GK solution, इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर देना और इस वीडियो को आप लाइक शेयर एंड कमेंट भी करना। अगर आपको कोई और क्वेश्चन याद है तो आप कमेंट करके हमें ज़रूर बताना, ताकि बाकी के जो स्टूडेंट्स है उसे बहुत ज़्यादा हेल्प होगा। और बता दूँ दोस्तों कि हमारा ये जो टेलीग्राम चैनल है इसे आप ज्वाइन जरूर कर लेना। अगर आपको इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो आप इसे ज्वाइन कर लेना, वहाँ से आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। थैंक यू दोस्तों।